नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ये कहा जाता है कि यदि आपको स्वस्थ रहना है तो आपको मोटा खाना खाना चाहिए। मोटा खाने का मीनिंग क्या है, हेल्दी खाने का मीनिंग क्या है कि आपको वेस्टर्न डिशेस का सेवन कम से कम करना चाहिए। पिज़्ज़ा, बर्गर जैसी चीज़ों का सेवन आप, तले भुनी चीज़ों का सेवन आपको कम से कम करना चाहिए। और आपको रोटी, सब्जी, दाल, सलाद और फल फ्रूट का अधिक सेवन करना चाहिए। यदि आप इनका सेवन करते हैं तो आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहते हैं। वैसे दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको कोई नुस्खा नहीं बताऊंगा, बल्कि मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगा जिसको आप हर रोज़ खाते हैं और हम उसको ही हेल्दी बना देंगे, जिससे कि आप उस चीज़ को खाएंगे तो आपको अधिक फ़ायदा होगा। दोस्तों हम सभी लोग आटे की रोटी तो ज़रूर हर घर में खाते ही खाते हैं, तो क्यों ना आपके उस आटे को ही ऐसा बना दी जाए जिससे कि आपकी हेल्थ को बहुत अधिक फ़ायदा हो और आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहें। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपको अपने आटे में ऐसी क्या-क्या चीज़ें मिलानी चाहिए जिनसे कि आपका आटा हेल्दी होगा, जिससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और आपके शरीर में रोगों से लड़ने की शक्ति आएगी और आपका शरीर भी मजबूत और शक्तिशाली बनेगा। दोस्तों सबसे पहली चीज़, आपको अपने आटे में चने मिलाने चाहिए। दोस्तों चनों को खाने से आपका शरीर अंदर से ताकतवर होता है, ये वेट लॉस का काम करता है, आपके चेहरे पर ग्लो लाता है, डायबिटीज़ रोगियों के लिए बेहद फायदेमंद है, आपके पाचन को मजबूत करता है क्योंकि इसमें फाइबर बेहद अधिक होता है। तो आप अपने आटे में चने मिलाकर सेवन कर सकते हैं। दूसरा, आप रागी का सेवन कर सकते हैं। रागी भी बेहद अधिक फायदेमंद होती है हमारी सेहत के लिए और साउथ इंडिया में तो रागी का बेहद अधिक सेवन किया जाता है। रागी को नाचनी कहा जाता है। रागी के आटे का सेवन साउथ इंडिया में बेहद अधिक किया जाता है, नॉर्थ इंडिया में कम प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों रागी भी आपके शरीर के लिए बेहद अधिक फायदेमंद है क्योंकि वो आयरन का खजाना है, आपके शरीर की खून की कमी को दूर करता है, कैल्शियम की कमी को दूर करता है, वेट लॉस का काम करता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में आपकी मदद करता है और कोलेस्ट्रॉल जैसी बीमारियों से भी आपके शरीर को बचाता है। तो इसलिए आपको रागी का भी सेवन जरूर करना चाहिए अपने आटे में मिलाकर। और यदि मैं तीसरी चीज़ की बात करूं तो तीसरी चीज़ है दोस्तों बाजरा। आप बाजरे का भी सेवन कर सकते हैं अपने आटे में मिलाकर। राजस्थान वगैरह में बाजरे का अधिक सेवन किया जाता है, तभी आप राजस्थान के लोगों को देखेंगे कि वो शरीर से ताकतवर होते हैं, लंबाई भी अधिक होती है और अधिक मोटे नहीं होते, उनके शरीर में जान होता है। क्योंकि बाजरा क्या है, आपके शरीर को अंदर से मजबूत बनाता है, फौलादी बनाता है और वेट लॉस का भी काम करता है, आपके शरीर को छरहरा बनाकर रखता है। डायबिटीज़ रोगियों के लिए बाजरा बेहद अधिक कारगर है और इससे आपके चेहरे पर भी ग्लो आता है, आपका पाचन दुरुस्त रहता है क्योंकि आप इसको अधिक खाना खाने से बचाते हैं और ये आपके पेट को देर तक भरकर रखता है, जिससे कि आप अधिक खाना नहीं खाते। तो आप बाजरे को अपने आटे में मिलाकर सेवन कर सकते हैं। और जो अगली चीज़ है वो है दोस्तों ज्वार। आज के समय में बहुत सारे लोग ज्वार का सेवन करते हैं अपने आटे में मिलाकर। दोस्तों आप भी ज्वार को भी अपने आटे में मिला सकते हैं, क्योंकि यदि ज्वार को आप मिलाएंगे वो भी वेट लॉस का काम करेगी, आपके शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाएगी, आपके शरीर को मजबूत बनाएगी। डायबिटीज़ हो या कोलेस्ट्रॉल की समस्या हो या दिल को मजबूत बनाना हो, इनमें बेहद कारगर है। आपके लीवर को सही रखने का काम करती हैं, तो आप ज्वार का सेवन भी कर सकते हैं। दोस्तों आप इन सब को एक साथ मिलाकर भी प्रयोग कर सकते हैं और अलग-अलग भी प्रयोग कर सकते हैं। जैसे आप क्या करें, चने का आटे अपने रसोई में रखें, ज्वार का आटा रखें, बाजरे का आटा रखें, आप रागी का आटा रखें। तो जिस दिन आपको जो आटा खाना है, आधा आटा लिया आपने, आधा गेहूं का आटा लिया, आधा उस चीज़ का आटा लिया, दोनों को मिलाकर रोटी बना ली। दोस्तों यदि आप आधे का नहीं सेवन करना चाहते तो आप क्या है, एक चौथाई का तो जरूर सेवन करें। जैसे आप चार कप लेंगे गेहूं का आटा और एक कप लेंगे रागी का, ज्वार का, चने का, जिस मर्जी चीज़ का, यानी कि आप जो मिक्स आटा करना चाहें उसका आटा एक कप लें। तो इस रेशो में आप ज़रूर सेवन करें। लेकिन यदि आपके शरीर को बीमारियों ने घेर रखा है, आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, आप जल्दी जल्दी से बीमार पड़ते हैं, या आपको डायबिटीज़ है, दिल की बीमारियां हैं, या आपका लीवर कमज़ोर है, तब आपको हाफ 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 आप ले वीट का आटा, गेहूं का आटा और हाफ ले आप मिलेट, जैसे आप रागी ले सकते हैं, ज्वार ले सकते हैं, बाजरा ले सकते हैं, चने का आटा ले सकते हैं, आधा इनको मिलाएं और उस आटे की रोटी खाएं। तो फिर देखिए दोस्तों आपका शरीर कैसे निरोगी बनेगा। जो आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में नहीं रहती ना, वो भी कंट्रोल में बनी रहेगी। आप इन चारों को भी मिला सकते हैं, चारों को भी सेम मात्रा में मिलाकर और आधा आटा वीट का मिलाकर सेम प्रयोग कर सकते हैं। वो आपके ऊपर है, जैसा आपको बेहतर लगे। पर आप इस आटे को खाइए और अपने शरीर को निरोगी बनाइए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।